आजकल बदलती लाइफ इस्टाइल और आनिय में खान पान के करण आपका वजन तेजी से बढ़ रहा है तो वहीं अक्सर महिलाएं अपने वजन को कम करने के लिए क्रेश डाइटिंग करती है अगर आपको लगता है कि क्रेश डाइटिंग यानि भूखे रहने से आपका वजन तेजी से कम हो जाएगा तो ये आपकी सबसे बड़ी गलत फहमी होती है आपको बता दे कि क्रेश डाइटिंग से आप खुद ही खतरनाग बिमारियों को निवता देते हैं हालकि हाली में वे एक अध्यन के नुसार इस बात का खुलासा हुआ कि भूखे पेट रहना आपकी सेहत के लिए काफी हद तक नुकसान दायक साबित होता है लेकिन आपको बता दे कि ये अगर आप दो तिन महीनों तक लगतार करते हैं तो ऐसा करने से आप बहुत सी खतरनाग बिमारियों से सिंक्रासेद हो जाते हैं आई जानते हैं क्रेश डाइटिंग से होने वाले नुक्षान अगर आप लंबे समय तक भूखे यानि क्रेश डाइटिंग पर रहते हैं तो आप दीरे दीरे ऐसी डेटी की समस्या से क्रासेद होते चले जाते हैं जिसके कारण आप माइगरेन जैसी खतरनाग बिमारी से भी क्रासेद हो जाते हैं बैतर होगा आप क्रेश डाइटिंग पर ना रहें नमबर टू ग्रेश डाइटिंग से आपकी नीन को बहुत गहरा असर पड़ता है इसके करण आपको नीन नहीं आती अगर आपको लंबे समय तक नीन नहीं आती तो आप स्लीपिंग डिसॉर्डर जैसी खतरनाग बिमारी से क्रासेद हो जाते हैं साथी इससे आपके स्किन को फिक काफी हट तक नुकसान पहुंसता है जिसके करण आपका चहरा डल हो जाता है और आपकी एनरजी भी कम होती है बैतर होगा आप भरपूर निन ले क्योंकि भरपूर निन लेने से आप हमिसा सिहतमर बने रहेंगे 3. लंबे समय तक भूखे रहने से आपकी बालों को काफी नुकसान पहुंसता है यानि आपके बाल तेजी से धरने सुरू हो जाते हैं क्योंकि प्रोटीन के कारण आपके बालों की ग्रोथ बढ़ती है साथ ही आपके बाल स्ट्रोंग रहते हैं लेकिन जब आप भोजन ही करेंगे तो आपकी सरीर में प्रोटीन की मात्रा भीहत कम हो जाएगी जिसके करण आपके बाल तूटने लगेंगे और काफी कब्जोर हो जाएंगे किरन हल्डेक से नानी के पोर्ट